नमबर वन सिटी का धिंडोरा पीटने वाली महानगर पालिका क्या मौनसून में नवी मुंबई शेहर को डूबने से बचा सकती है 14 वर्षों से सफाई बिना खीचर से भर चुका होल्डिंग पॉन और बरबाद हो चुका पंप हाउस इसका बड़ा सबूत देता है इसके सुदार के लिए लगातार मांग करते आ रहे शिवशना युवानेता अवदूत मोरे ने कहा कि यदि मौनसून शुरू होने से पहले इस पर घंबीरता से ध्यान नहीं दिया गया तो वाशी सिटी को बाड़ और तबाही से बचा पाना मुश्किल होगा क्या मांशून में डूप सकती है वाशी सिटी क्या होल्डिंग पॉंड बनेगा तबाही का पड़ा जरिया आखिर कब होगी होल्डिंग पॉंड की सफाई तो मैं ये बताना चाहता हूँ राजनीती मत कीजे आप लोगों के हित में काम कीजे सिटी डूबेगी तो ये ही जवाब दाए हूँ कि बारिश के मौसम में इधर पूरी तरह से ये 100% ये पूरा एरिया सेक्टर 678 सेक्टर 4 ये सब में पानी भरने वाला है जी हाँ 14 वर्षों से कीचर और मलवे से भरा नईमबई वासी का ये होल्डिंग पांड तो यही सबूत देता है गौर कीजिए तस्वीर में दिख रहा नईमबई का वो होल्डिंग पांड है जिसे नेधरलेंड के डच तकनीक पर बनाय गया है यह नईमबई का पहला होल्डिंग पांड है जहां वासी सेक्टर 2, 4, 6 के तमाम नोट्स के साथ ही APMC, सानपाडा, तुर्बे इलाका और पहाडिक शित्र का पानी नालों के जरिये यहां पर जमा होता है फिर पंप के जरिये खाडी में छोड़ा जाता है लेकिन असलियत यह है कि जिस पांड को हर साल साफ करना चाहिए था उसकी सफाई बरसों से अटकी पड़ी है पंपाउस के मोटर बेहत खराब है और पाइप लाइन जरजर हो चुकी है ऐसे में सोचिये कि आखिर होल्डिंग पांड बारिस की बाण और प्वाटर प्लो को कैसे रोक पाएगा आखिर यह वासी सीटी को डुबोने की तयारी नहीं तो और क्या है अच चौदा साल से साफ नहीं हुआ इसके कारण इसका मलबा देखे कितना बड़ा है और उदर देखे हैं आप उदर से पूरा जो खेरने MIDC तुर्बा MIDC और यह तुम्हारा सानपाण सेक्टर 30 सेक्टर 9 सेक्टर 16 सब का पानी ओ अरेंजा कॉर्णर के हाँ कलेक्ट होके इधर छोड़ा जाता है और इधर इधर यह इलाका यह पूरा वह पानी के लोड से भर जाता है और इस तरव आप देखेंगे नीचे जुक के एक ही लेवल हो गया है सेक्टर 678 का जो चार का जो पानी आता है उसको तो यह पूरा पानी का लोड उसको अंदर आने नहीं देता है इसलिए पूरा हमा सबसे नहीं कि अभी elle 10 दिन में तो बारिश में इधर ठोंड होने वाला है तो मैं यह बताना चाहता हूं अभी यह जब पूर पुर सुर्बरों परिस्तिति आने वाली है जब लोगों में पानी जाने उल्लै तो पूरा जौबतर हैं आप जौबदर हैं इसके लिए सूतर बताते हैं कि वासी के होल्डिंग पांड की सफाई में यहां के मैंगरूज के पांच पेड सबसे बड़ा रोडा है और यही वज़ा है कि पर्यावरण सुरक्षा का हवाला दे कर मन्यपा प्रशाशन के अधिकारी होल्डिंग पांड को साप करने से पीशे हट रहे हैं लेकि होल्डिंग पांड की सफाई को रोकना और वासी को बाण के खत्रे में डालना नहीं तो और क्या है उन्होंने कहा कि हर मानसून में वासी डूब रही है लेकिन शिकायत और मांग के बावजूद भी मन्पा के अधिकारी सबक लेने को तयार नहीं है युआने तावदूत मो और मन्पा अधिकारियों को लताल लगाते हुए कहा कि सहर ढूब रहा है इसलिए समाधान करोर राजनीती नहीं मैं शॉक्तू सर्प्राइज हूं कि आज बारिज 10-15 दिन पर आने को है और यह हलत है यह जो में हाट ऑफ दूसिटी जो यह बंद पड़ेगा तो पूरा सिस सेविंटी में यह शेर सी लेवल के नीचे है इसलिए यह सिस्टम इधर लाए नेधर लैंड्स यह सिस्टम पर पूरी तरह से ध्यान देते हैं इसलिए उनकी सिटी में कभी पानी फ्लरड नहीं होता लेकिन अपने इधर देखी यह आलत है यह मैंगरुष की जगे नहीं है यह मैनमेड तलाओ है यह मैनमेड पॉंड है और तभी यह प्रॉपर मेजर मेंट लेके बनाया गया है ताकि यह एक्सेस वाटर इसमें कलेक कर सके जैना जह चार पेड़ के वज़े से हमारी पूरी सिटी धोके में आने वाली तैसे भरने वाला है सिटी डूबेगी तो यही जवाब दार है फिलाल होल्डिंग पांड की बरबादी और सफाई नहीं होने के कारण पैदा हुए बार के खत्रे पर कोई भी मनपा का अधिकारी कैमरे पर बोलने को तयार नहीं है उम्मीद है कि मनपा आयोगत अभिजेत बांगर बोद होल्डिंग पांड पर नजर डालेंगे और वासी सिटी को डूबने से बचाने की पहल करेंगे दोरो रिपोर्ट टीवी वर इंडिया लेटेश अपडेट्स और ताजातरीम खबरों के लिए टीवी वर इंडिया लाइफ को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिके पाने के लिए बेल आइकोन को दवाना मत